कि बिस्मिल्ला रह्मान रहीं सेक्नियर बारजी चैप्ट नमबर 16 के अंदर आज हम लोको मोशन इन परेमेशियम अमयबा एंजली फिश के बारे में पढ़ेंगे स्टार्इंग फॉं परामीशियम ठीक है कि पारमीशियम था बहुत आपको आइडिया होने चाहिए कि यह किंग्डम प्रोटिस का एक मेंबर है ठीक है और परेमेशियम थे तमाम और नेलिस लोकोमोशन के इसाब से पढ़ना है तो जो लोकोमोशन इसके अंदर वो सीलिया है ठीक है इनि इसकी बाहर सेल मेंब्रेन कि अद्धागे की तरह है ठीक है जिसना च्छोड़ धागे होते इस तरह का इक श्ट्रक्चर एंट रहें ठीक है ठ्राट लाग एकस्टेंशन जिसे हम कहेंगे जो कि सेल मेंब्रेन से बाहर आ रहा है ठीक इसे हम सीलिया के और इसकी उससी लेंथ है वो मैक्रो मीटर में होती सो यह बहुत छोटी छोटी से धागे होते हैं जो सल मेंब्रेन से बाहर आ रहे होते हैं ठीक है और यह सीलिया जोंसा है ना एक कहलें के जिस तरह चपू होते हैं किष्टी के चपू की तरह यह अरकत करते हैं ठीक है लेकिन किष्टी के चपू में और इसमें थोड़ा सा फ़ वेव लाइक मूवमेंट शो करते हैं से के मसल यहां से एक वेव स्टार्ट होगी इस तरह और फिर वह आएस तरह आगे एक्स्टेंड होते जाए इस तरह फिर इस तरह सी वेव आगे सारे अक्याइकशन में मूव नहीं करेंगे बलके हैं नहीं डिफरेंट डिर्क्शन वह लेकिन वेव होगी जो इस तरह आगे लहर जिस तरह सिल्वटों की लहर सी एक संद्रिय तरफ जाएगी तो थोड़ा से सीलिय के स्ट्रक्शन के बारे में स्ट्ड़ी कर लेता हैं सो यह कहलें के सिलिया है इसके अंदर आपको चुछे फाइबर्स नजर आएंगे मोस्ट लिए ट्यूबिलिन प्रोटीन होती हैं जिसके जरीए से यह बने होते हैं ठीक है और इसके अंदर आपको यह अलमुस्ट नाइन पेर्स होंगे टीक है इस तो इन यह एट सा नजर आता है एक्चुली एट सा नजर आता है इसमें जो बीच में ट्यूबिलिन प्रोटीन जे एंदर ट्यूबिलिन प्रोटीन अधिक से हम कहते हैं एकटीन प्रोटीन होते हैं जो के कंट्रैक्ट और रिलेक्स होती है तो इनकी कंट्रैक्शन और रिलेक्सेशन जो निसी है वह harp still control करता है कि फिरेव Moment फिर दीन नहीं के है टूबलेंस को साथ निता ब्रैट फोर्ड थीक है नहीं सेंटिस्ट नमवाज ब्रैट फॉर्ड और उसने 1955 के इंदर मैं इंटिन फिफ्टी फाइव के इंदर एक एर अनि के लिंक ए है दो पॉंट्स डिसकस किये के एम ब्रैट फोर्ड साथ आपर लिख दिया मैं इसे अथा किया है अचलि 1955 के अनदर उसने का जी के बेस सीलिया मूव करते हैं इसके दो स्ट्रोक्स है एक उसने का जी पावर स्ट्रोक और एक रीकवरी स्ट्रोक फावर मूवमेंट के लिए उससा ہے वह पावर स्ट्रोक होगा कि शेजने चंप तरहा पीछे की तरफ होगा पानी को पीछिक तरफ देखे लेगा और खोद आगे की तरफ जाएगा से रिकवरी स्ट्रोक में वापिस सीलिया वापिस आएगा लेकिन जब यह वापिस आएगा तो यह जो कहलें के पैरामीशियम है वो उसकी मुवमेट वे असर नहीं पड़ेगा लेकिन जब वो यह कहले कि जब पावर स्ट्रोक के अंदर जब यह सीलिया को मूव करवाएगा उसके लेटर रेडियस होगा ठीक है ग्रेटर रेडियस टेक है कि इसमें पानी को जादा पीछिक तरफ देखे लेगा फिर जब वापिस लेका है का स्मालर रेडियस के साथ उसकी मुवमेट होगी ता यह नहीं इसके जो सीलीय होगा इस तरह सीलीय और यह इस तरह आगी तरह मूब करेगा इसके इलावा परमीशन के इंदर एक ओर प्रापर्टी भी है वो भी आपको बताता है चलता हूं मैं कि जो परमीशन में इट कैंड ट्विस्ट अरॉंड इट्स एक्सिस थे कुछ भूयं इसतरा घूंपी घूँपि only शाथी जिस तरवा आप कहलें 29 कोई शी procedure, मोट पर एक्षिएalis के और मोट खरता है इसका और मोट काई डिर्ट करेंड क्यों के एक सीज के कीडि क्यों के फिर्टिक्व दोला मुटाष्सके डिटेल में तो यह सारी थी मॉभ्मेंट को और इस मॉव्मेंट को कंट्रोल आउगा एटिपीस कि आप छीड क्रोंतीं करते हैं कि जो पक लूडसी एक्टिन पोसरे कॉन्हें को Ведь या ठिछान करते हैं कहें फिर्ष्ट जो कहलें के पहला कुंसा स्ट्रोक था पॉर्स्ट्रोक पाउर्स्ट्रोक अंदर यह फाइव जोंसे हैं ठीक है फाइव जो कहलें के टुब्यूस थीक है यह कंट्रेक्ट करते हैं प्रावर श्रोक पैल्जन करां और इस त्रेंब कर evitar को तूर्द करेंगे यह इसाना बन कर वाएंगे ठीक है तो यह सारा हो गया मुवमेंट इन पारेमिशियम अब हम जरा अगले स्पीशी पर चलते हैं अमोईबा आमोईबा के बारे में आप सब जानते होंगे यह भी किंग्रम प्रोटिस्टा से लोंग करता है ठीक है अमोईबा अमोईबा जूंसरा है यह बिल्कुल कहलें के जिस तरह पानी जमीन पर बहता है ठीक है के लाइक अगर मैं यह ग्राउंड है ठीक है और यह अमोईबा बना रहे हैं यह इसका पॉइंट वन है फार रिजम्पल सो यह जब मूव करेगा तो किस तरह मूव करेगा किसका यह पॉइंट वन जोंसरा आगे चला जाएगा यह और यह जो बुकाय जो पार्ट है वो इस तरह जिस तरह पानी बहता है ना उस तरह ही यह इनि उसके साथ सर्फस के साथ साथ बहता है ठीक है और इसके जो फ्लोइंग प्रापर्टी है फ्लोइंग प्रापर्टी ही इसकी मूवमेट को कॉन्रोल करते है साथ साथ डारेक्श थीक है लेकिन डाइक्शन के लिए डायक्शन के लिए यह एक सीड़ो पॉडिया बनाता है ठीक है नहीं है मसंतर अब इसने जाना एक इसने जानाए सने उहने पॉइंट एक पर सिसने अपने बाडे और इससे एक सीडो पोडिया बनाना है और इस तरफ एकस्टेंड करना है फिर आज तरफ सारी बाडी को इस तरफ बहा देना है से सो फ्लो अन सर्फस्स और आपको थोड़ बहुत आइडिया होना चाहिए कि फ्लो जोंसा है ये किस वज़े से होता है दो है यह दिए च्रीमिंग गओं मेंट ओं और साइट अप्लाज़ा ओक कि बेसिकर सेल्म ऑना कि अंदर साइट उप्लाज़म और से ओक हैं अपनी आप को बहा रहा रहा है जो तरह इसके तक इससे के साथ के साथ पहते हैं या मुष्छित रवड में आवरं साथ से के सार्थ पोडिया का अगर हम इसके दर कंसेप्ट देखें तो सिंपल वो यह डारेक्शन के लिए वैसे जो एक्च्वल इसकी जो मूवमेंट है वो सर्फस के साथ बहना होती है ठीक है इस फ्लो लाइक प्रॉपर्टी यहनि स्ट्रीमिंग मूवमेंट जो है इसकी अगरसिया झाल स्ट्रीमिठक के यह हमेंट है अमोवबा के बारे में इसके बाद हम जैली फिश को डिसकस करते हैं जैली फिश कहलें कि बीवे सैंडिर्ण कि अर्क आए ले इन्वेस और इंवर्टिब्र घेश नारा रहा beth? निसे हम बाडीत काविटी कहते है बाडीत काविटी चेली शूंड और स्थुक्टै चिर लिए जैली प्षुश jally fish के बारे में हम बाध एक सो Jalis fish के अंदर क Technologies Body cavity होते हैं, Everything in promotions of the first phase this is Jолов fisher this jallah fish, so Jelle fish नहीं सब पहले phase के इनदर, बाहर से water intake करीग, it will take water, say , water लेने के बाद जिसका structure होगा it will be more like this ठीक है यह नहीं इसकी जो cavity of fill up हो जाएगी और इसका structure इस तरह हो जाएगा और इसके अंदर यहाँ पर पानी अंदर जमा जाएगा say so next step के अंदर क्या करेगा जली फिश क्या करेगी कि यह इस पानी को एकदम बाहर निकाले प्रेशर say के नहीं यह water को propel out it will propel out water ठीक है यहाँ भी first step के अंदर के हो रहा है intake of water को यह water को intake कर रहा है फिर यह second step के अंदर यहाँ पर देखें तो आपको storage of water नदर आ रही होगी storage of water say और third stage के अंदर propulsion of water ठीक है propulsion of water ठीक है कि वाटर को यह एक्टम प्रोपेल करें जिसके विसे यह एक्सरेट होगा अपवर्ड ठीक है कि against the propulsion यह न्यूट्रिंस थर्ड लागम तब अगर यह water को पिछी तरफ रिलीज करेंगा खुद यह आगी तरफ जाएगा तुस्से इस सारे process को हम कहते है जैट propulsion जिस नावन एज जैट को पुंच तो ठीक है तो अब हम रिवाइस कर लेते हैं आज आज हमने जो जो पड़ा इसमें लाग स्टार्टिंग फ्राम परमीशियों जो परमीशियम भी प्रोटिस्ट है चीज यह में रहने हैं आपने कि यह भी प्रोटिस्ट अनिमल है जिसके अंदर यह युक्रियाटिक अनिमल यूनिसलूलर मोस्ली होते हैं और इसके अंदर सीलिय में लोकोमोटरी आरगन था ठीक है जो किसके बाड़ी को कवर अप कर लेता हर साइड पर सीलिया मङूद होता है और सीलिय जो इनसे वह वेव लाइक मोमेंट जनेरेट करता है सभी और सीलियागा हमने श्ट्रक्चर थोड़ा स्टड़ी किया कि सीलिया के अंदर हमें एक्टिन प्रोटियन नजर आइं जो कि उसने 1955 के अंदर इसकी मूवमेट के लिए नेदो पॉइन्स डिसकस कि इसने का जी के जो पैरमीस्यम की मूवमेट है वो ब्वच्वल कोदा था ने दिन्स से में हमिला कर दड़ा थराइठ से फारवर स्त्रोð्व इने रिकवर स्ट्रोख ठीक पावर स्ट्रोre के अंदर जो पैरे मिरे में फारवरड मूव करेगा रिकवरिल स्ट्रोख चे उसने पॉखा, football अप जब ऑजर होें 5 टिब्यूज आउट ओफ माईन जोंसे हैं 5 एक्टिन प्रोटीन पार्टीकल जोंसे वह एक्ट्रेक्ट होंगे और बेंड करेंगे ठीक है जिसके परमिशम आगई तरफ मूव करेंगा और जबके रिकवरी स्टोकें रिमेनिंग फॉर जोंसे हैं एक्टिन मालिकुस वह उसको वापिस अपने अपने रिजिनल कंडिशने में लेका जैसे ही इनकी मूवमेंट नहीं होती है बलके एक इनमें वेव से स्टार्ट होती है लाइक पहले यह मूव करेंगे फिर यह वेवार साइस तागे ट्रैवल करेंगे फिर यह मूव करेंगे फिर आगे ट्रैवल करेंगे यह मूव करेंगे तो वेव लाइक प्रापर्टी आ अगर यह मोज बनाया है तो यह 0.1 है, थोडिय देर बाद आगे ट्रावल करने से 0.1 है, इदर आजे रहाए, तो यह फ्लो उनसर फ़र सिंपल, यह फ्लो किस वाज़े से स्टे मुवमें अन्ट होता, है कि यह नहीं फिर जांपल अगर इस तरफ फूड है एक पॉइंट पर फूड है तो यह इसकी डिरेक्शन के अंदर एक कहलें कि प्रोजेक्शन निकालेगा साइटो प्लाजम का और फिर अपने पूरे साइटो प्लाजम मास को इस तरफ मूव करेगा से सो सीटो पोडिया को help करते है डिरेक्शन देने में फिर हमने जैयलिठ फिश के लिए पढ़ा जैयलिठ बॉडिया गय बींटी होती है घाल कशिंग पर दो मृटर से इसकी बाडी के नियसकी बादे है ऑप ङकडियमेटार को को फूड करता है उसके पादत म संतर प्रैश्र करता कि इसक शक्क को मुमेंटम गेन होता है यानि मुमेंटम में से फिर आगे फावर्ड ट्रैवल करता है इस सारे कहने के प्रासिस को जट प्रोपोलिशन का नाम दिया गया है ठीक है जो कि किसमे हो रहा है जैरी फिश के अंदर सो आज हमने लोको मोशन इन पैरामीशियम अमोईबा एंजैली फिश के बारे में बात की कल हम लोको मोशन इन अर्थ वाम और फिर काक्रोज नेल और स्टार फिश वगारे के बारे में बात करेंगे